नमस्कार, मैं आस्था, मेरे चैनल vrinderakhi पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी योगिनी एकादशी के बारे में और इसकी जो कथा है वो भी मैं आपको इस वीडियो में सुनाऊंगी। आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की जो एकादशी होती है उसे योगिनी एकादशी कहते हैं। योगिनी एकादशी 2021 में 5 जुलाई को पड़ेगी। योगिनी एकादशी के प्रभाव से पापों का नाश होता है, पुण्यों की प्राप्ति होती है, चरम रोगों का नाश होता है, शरीर को सुख प्राप्त होता है। एकादशी व्रत के जो नियम है और जो पूजा विधि है, क्या खाना है, ये सारी जानकारी आपको ऊपर आई बटन में जो वीडियो है उसमें मिल जाएगी। तो चलिए मैं आपको योगिनी एकादशी व्रत की कथा सुनाती हूँ। एक बार युधिष्ठिर ने भगवान कृष्ण से योगिनी एकादशी की महिमा पूछी। भगवान कृष्ण ने कहा, यह बड़े बड़े पापों का नाश करने वाली योगिनी एकादशी व्रत होता है। यह व्रत संसार सागर में डूबे हुए प्राणियों के लिए नौका के समान है। एक, एक बार की बात है, अलकापुरी में वहाँ के राजा कुबेर वास करते हैं। वे सदा भगवान शिव की भक्ति में तत्पर रहने वाले हैं। उनके हेममाली नाम का एक यक्ष सेवक था जो पूजा के लिए फूल लाया करता था। हेममाली की पत्नी बड़ी ही सुंदर थी, उसका नाम विशालाक्षी था। वह यक्ष अपनी पत्नी से बहुत प्रेम करता था। एक बार हेममाली मानसरोवर से पुष्प लाकर अपने घर में ही ठहर गया और पत्नी के साथ काफ़ी समय व्यतीत हो गया और उसे पता भी नहीं चला। उधर कुबेर भगवान शिव की पूजा के लिए बैठा पुष्प के लिए प्रतीक्षा करने लगा। प्रतीक्षा करते करते दोपहर हो गई पर हेममाली नहीं आया। कुबेर ने यक्षों से पूछा कि हेममाली कहाँ है, तो यक्षों ने बताया वह अपने घर में अपने पत्नी के साथ है और वह पुष्प तो लेकर आया पर वह यहाँ नहीं पहुँचा है। ये सुनकर कुबेर बहुत ही क्रोधित होता है और हेममाली को बुलावा भेजता है। हेममाली जब यह देखता है कि समय बहुत व्यतीत हो गया तो वह डरता डरता कुबेर के सामने आता है। उसे देखकर कुबेर की आंखें लाल हो गई। वे बोले, ओ पापी, ओ दुष्ट, ओ दुराचारी, तूने भगवान की अवहेलना की है। तू कोढ़ से युक्त और अपनी प्रियतमा से विमुक्त होकर इस स्थान से भ्रष्ट होकर यहाँ से चला जा। कुबेर के ऐसा कहने पर वह उस स्थान से नीचे गिर गया। नीचे गिरते ही उसे बड़ा कष्ट होने लगा। उसके शरीर पर कोढ़ हो गया और वह इधर उधर भटकने लगा। भटकते भटकते वह एक बार मेरुगिरी के पर्वत के शिखर पर पहुंच गया। वहां मार्कंडेय ऋषि उसे मिले। उनके दर्शन को पाकर वह यक्ष थोड़ा प्रसन्न हुआ और दूर से ही उन्हें प्रणाम करने लगा और कांपते हुए उनको अपने कष्टों के बारे में बताना चाहने लगा। तब मुनिवर ने उसे पूछा कि तुम कौन हो और इतने कष्ट में क्यों हो? तो यक्ष बोला, मुने, मैं कुबेर का अनुचर हूँ, मेरा नाम हेममाली है। मैं प्रतिदिन मानसरोवर से फूल लेकर आकर शिव पूजा के लिए कुबेर को दिया करता था। एक दिन पत्नी के साथ समय अधिक व्यतीत होने के कारण मैं लेट हो गया और पूजा का समय निकल गया, जिसके कारण कुबेर महाराज क्रोधित हो गए और मुझ पापी को श्राप दिया, जिससे मैं कोढ़ग्रसित हो गया हूँ और अपनी प्रियतमा से दूर होकर यहाँ पर पड़ा हूँ, भटक रहा हूँ। मुझ पर कृपा कीजिए, मुझ पर दया कीजिए। तब मार्कंडे जी ने कहा, तुमने यहाँ सच्ची बात कही है, इसलिए मैं तुम्हारे कल्याण के लिए बात कहूँगा। तुम आषाढ़ के कृष्ण पक्ष में योगिनी एकादशी व्रत को करो। इस व्रत के पुण्य से तुम्हारे कोढ़ निश्चित ही दूर हो जाएंगे। वचन सुनकर हेममाली मुनिवर के चरणों में लेट गया और योगिनी एकादशी के आने पर व्रत को किया। व्रत के प्रभाव से उसके शरीर का सारा कष्ट दूर हो गया और अपने पापों से मुक्त होकर वह यक्ष दोबारा से अपने उसी कार्य को करने लग गया। इसी प्रकार जो भी योगिनी एकादशी के व्रत को करता है उसके भी सभी कष्टों का नाश हो जाता है। ये तो थी योगिनी एकादशी व्रत की कथा। इसी प्रकार की जानकारी, व्रतों की कथा, व्रतों के बारे में जो नियम है वह सारी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।